Hello students, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं Science की worksheet के बारे में, पर उसके पहले बता दूं कि आप सभी डेली और वीकली विन हो सकते हो बहुत सारे प्राइजेस को। और डेली विन होने के लिए बस आपको करना क्या है, वीडियो को लाइक कर लेना है, channel को subscribe कर लेना है, फुल वीडियो को वॉच करते हुए कमेंट करना है, साथ ही साथ इसके लिंक को अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर करना है। अगर आप ऐसा करते हो तो जिन बच्चों के, जिन तीन बच्चों के हमें कमेंट सबसे ज़्यादा पसंद आएंगे उनको देंगे हम डेली विनर का प्राइस। साथ ही साथ अगर आप ये काम पूरे वीक करते हो तो आप में से किन्हीं एक बच्चे को क्या है संडे को विनर अनाउंस किया जाएगा वीकली। चलिए आइए देखते हैं इसमें क्या दिया गया। इसमें दिया गया Science सब्जेक्ट की worksheet class 7 की और worksheet number 40 है। यहाँ पर आपको अपना नेम या अपनी टीचर का नेम लिखना है। आज की डेट क्या है, 16/12/2021। मोशन एंड टाइम। देखिए मोशन के बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं और आज हम लोग जानेंगे टाइम के बारे में। Measurement of time. Ravi was very eager to go his school after a long time. एक लंबे समय के बाद स्कूल जाने के लिए बहुत ज़्यादा उत्सुक है रवि, ठीक है। और वो बार-बार फ्रिक्वेंटली क्या कर रहा है, क्लॉक की तरफ देख रहा है। तो कुछ क्वेश्चन उससे संबंधित देखो यहाँ पर पूछे गए हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन number 1 क्या है, what does Ravi observe in the wall clock. तो रवि वॉल क्लॉक में क्या ऑब्जर्व कर रहा है, तो बेटा इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा टाइम। क्या ऑब्जर्व कर रहा है बेटा वो, वो ऑब्जर्व कर रहा है टाइम को। इसके बाद what does the thing use by Ravi to know the time, ठीक है, तो सन, ठीक है, लाइट के द्वारा भी वो क्या कर सकता है, टाइम को जान सकता है, ठीक है। इसके बाद देखिए आगे क्या दिया गया है, आगे देखिए बोला गया है, ठीक है, many natural events repeated themselves after a definite interval of time. एक डेफिनेट इंटरवल ऑफ टाइम के बाद क्या होता है, बहुत से इवेंट होते हैं, जैसे एग्जाम्पल में आ डे, ठीक है, a month, a year, all are fixed interval of time. इन सभी का एक फिक्स्ड इंटरवल ऑफ टाइम होता है। जैसे write a suitable word for the given duration, जैसे the time between a one sun rays and next, ठीक है, तो इसका क्या हो जाएगा, ये कहलाएगा आ डे, ठीक है, ये क्या होगा बेटा, आ डे होगा। इसके बाद the time during from one noon new noon, ठीक है, तो इसका क्या हो जाएगा, मंथ हो जाएगा आंसर, ठीक है, M O N T H month. इसके बाद देख क्या है, the time taken by earth complete one revolution of the sun, तो इसको क्या कहेंगे, आ ईयर कहेंगे, ठीक है बेटा। चलिए आगे देखते हैं क्या दिया गया है। देखो आगे दिया गया है कि clock and watch are most common measurement device. Clock और वॉच बहुत कॉमन मेजरमेंट डिवाइस होती है। Look make the some periodic motion, और इनमें कुछ पीरियोडिक मोशन होता है क्लॉक में। ये क्या है, एक वॉल क्लॉक है, ये टेबल क्लॉक है और ये क्या है, डिजिटल क्लॉक है। चलिए देखते हैं पीरियोडिक मोशन क्या होता है। A motion that repeat itself after a certain interval called periodic motion. एक मोशन जो अपने आप को वापस से रिपीट करता हो कुछ सर्टेन इंटरवल के बाद, उसे पीरियोडिक मोशन कहते हैं। For example motion of the earth, ठीक है, और इसके बाद क्या है, मोशन ऑफ स्विम।
चलिए आगे देखिए, समझिए क्या कहने का मतलब है। एक क्या करिए बेटा, आपको क्या करना है, एक बैम्बो ले लो, ठीक है, एक बॉब ले लो। बॉब को आप जैसे ही पकड़ के छोड़ोगे तो ए पोजीशन से वो पहले ओ पर जाएगा, फिर ओ से बी पर जाएगा, फिर वापस बी से कहाँ पर आ जाएगा, ओ से, और ओ से वापस ए पर आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से वो अपनी पोजीशन को जो है चेंज करता है। देखो यहाँ पर बोला गया है, ठीक है, देखो यहाँ बोला गया motion of the earth around the sun is an example of, तो किसका एग्जाम्पल हो जाएगा बेटा, तो वो एग्जाम्पल हो जाएगा पीरियोडिक मोशन का। यहाँ क्या हो जाएगा, पीरियोडिक मोशन, ठीक है। इसके बाद हमसे बोला गया what do mean by the periodic motion, periodic motion का क्या मतलब होता है, तो यहाँ से लेकर बेटा यहाँ तक आप लिख दोगे, ये क्या हो जाएगा पीरियोडिक मोशन का मी, और ये हो जाएगा यहाँ पर आंसर इसका, ठीक है। आगे आपकी कार्यपत्रिका का होती है समाप्त। आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट कर कर बताना, वीडियो लाइक करना, चैनल subscribe करना, ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना। धन्यवाद बच्चों।